हेलो फ्रेंड्स, संडे हो या अचानक से मेहमान आ जाए तो हर कोई चाहता है कि कुछ ऐसा बनाए जो बनाने में आसान हो, खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब और सबसे ज़रूरी बात कि घर के ही रखे सामान से बनकर तैयार हो जाए। तो फ्रेंड्स, आज हम शेयर कर रहे हैं इंदौर और राजस्थान की फेमस Layered Bafla bati की recipe. अक्सर लोगों की शिकायत होती है कि उनकी बाटी काफ़ी हार्ड बनती है या घर में ओवन या तंदूर नहीं है, तो आप इस तरीके से लेयर्ड बहुत ही खस्ता Bafla bati को बना सकते हैं। साथ ही बाटी के साथ खाई जाने वाली बहुत ही स्पेशल निमाड़ की दाल किन सीक्रेट्स के साथ तैयार की जाती है वो भी शेयर करेंगे। तो फिर देर किस बात की, चलिए करते हैं फटाफट से शुरू। सबसे पहले थ्री फोर्थ कप तुअर दाल ली है, साथ में ही ली है वन फोर्थ कप मूंग की दाल। तो आप चाहें तो यहाँ पर छिलके वाली या बिना छिलके वाली कोई सी भी मूंग दाल का यूज कर सकते हैं। अब दाल को हम अच्छी तरीके से दो बार पानी से धुल लेंगे। दाल को धुलने के बाद अब इसमें हम एक गिलास पानी डालकर इसे 10 मिनट के लिए फूलने देंगे। तो चलिए, जब तक दाल हमारी फूल रही है हम बाटी के लिए डो रेडी कर लेते हैं। इधर हम बड़े बर्तन में लेंगे दो कप गेहूं का आटा। जी हाँ फ्रेंड्स, ये वही नॉर्मली रोटी या चपाती वाला गेहूं का आटा है जिसे मैंने छान लिया था, पर ट्रेडिशनली बाटी के लिए मोटे गेहूं का आटे का यूज किया जाता है, इसलिए इसमें हम डालेंगे थ्री फोर्थ कप रवा या सूजी। इसे डालने के बाद अब बाटी के टेस्ट को बढ़ाने के लिए इसमें हम डालेंगे दो चम्मच बेसन को। साथ में ही इसमें हम डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक और बाटी में टेस्ट के लिए साथ में अच्छे डाइजेशन के लिए इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन, जिसे मैंने हाथों से क्रश करके डाला है। तो अब हम क्या करेंगे कि इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे, जिससे कि आटे में बेसन सूजी आपस में सभी एक सार हो जाए। और अब बाटी को अंदर से भी खस्ता बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे वन फोर्थ कप गरम किया हुआ तेल। आप चाहें तो तेल की जगह घी का भी यूज कर सकते हैं। साथ में ही बाटी के अच्छे कलर के लिए हम डालेंगे वन फोर्थ कप हल्दी को। अब इन सभी चीज़ों को हम चम्मच से ही मिक्स कर देंगे, क्योंकि अभी तेल काफ़ी गर्म है। तो तेल को यहाँ आटे में हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हम क्या करेंगे कि साफ हाथों से अच्छी तरीके से इस आटे में मोयम लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, जब हम आटे को लेकर इस तरीके से मुट्ठी बांधते हैं तो आटा हमारा बंधने लगता है। तो यहाँ हमारे आटे में एकदम परफेक्ट मोयम लग चुका है। और अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका यहाँ एक सॉफ्ट सा डो बनाकर रेडी कर लेंगे। और इतने आटे का डो बनाने के लिए मुझे यहाँ पर एक कप और दो बड़े चम्मच पानी लगे हैं। और आपको पानी कितना लगेगा ये आपने जो सूजी यूज़ करी है उस पर डिपेंड करेगा कि सूजी मोटी है या बारीक। पर ध्यान यहाँ पर ये दें कि डो हमें सॉफ्ट ही लगाना है, क्योंकि सूजी अभी पानी को सोख कर लेगी और ये डो थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा। तो डो को हम पाँच मिनट का रेस्ट देंगे, जब तक हम हमारी दालों को भी देख लेते हैं। यहाँ दाल थोड़ी सी सॉफ्ट हो चुकी है। तो दाल का सारा पानी निकालने के बाद दाल को हम ट्रांसफ़र कर देंगे कुकर में।
साथ में ही इसमें हम डालेंगे तीन कप पानी और अब दाल में हम डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक, साथ ही डालेंगे आधा चम्मच हल्दी। अब इसमें हम डालेंगे दो पिंच हींग को। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप हींग बॉईल होते समय ही दाल में डाल देते हैं तो हींग का पूरी ही दाल में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और अब इस दाल को हम गैस पर चढ़ा देते हैं और कुकर में दो विसल आने देते हैं। और उधर हमारे डो को रेस्ट करते हुए भी पाँच मिनट हो चुके हैं। सूजी अच्छी तरीके से फूल चुकी है। तो हम इस डो को एक बार अच्छी तरीके से नीट कर लेंगे। और अब इस डो से हम जितनी बड़ी हमें बाटी बनानी है उतनी बड़ी लोइयों को कट कर लेंगे। तो इस पूरे ही डो से नौ बाटी की लोइयों को मैंने कट कर लिया है। तो चलिए इन लोइयों से हम आज दो तरीके से बाटी बनाना भी देख लेते हैं। एक कटोरी में मैंने थोड़े तेल को रख लिया है। आप जहाँ पर मैं तेल यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो वहाँ घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पहले तरीके से बाटी बनाने के लिए एक लोई को लेकर हम उंगलियों से उसे बड़ा कर लेते हैं और इसे लगभग पूड़ी के बराबर बना लेते हैं। अब क्या करेंगे कि इसके चारों ओर हम अच्छी तरीके से तेल लगा देंगे और इसके सभी किनारों को अंदर करते हुए इसे फोल्ड कर लेंगे और इसे बाटी का शेप दे देंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से भी आप अगर आप जल्दी में हैं तो बाटी बना सकते हैं। तो ये हमारी एक तरीके से बाटी बनकर तैयार है। चलिए अब हम लेयर वाली बाटी भी बना लेते हैं। तो उसके लिए बाटी की एक लोई को लेकर उस पर थोड़ा सा तेल लगाकर इसे हम बेल लेंगे। तो यहाँ हमें जितना पतला हो सके उतनी पतली रोटी बनाकर तैयार करना है। तो इसकी यहाँ एक बड़ी रोटी बेल ली गई है। अब हम इसके सभी तरफ अच्छी तरीके से तेल लगा देंगे, जिससे कि हमारी बाटी में अच्छी सी लेयर आए। अब इसके दोनों किनारों को उठाते हुए इस तरीके से आधा आधा कवर कर देंगे और फिर से मोड़े गए हिस्से पर थोड़ा तेल लगा देंगे। अब हम इसकी साइड वाली एजेस पर से भी दोनों किनारों को उठाते हुए आधा आधा फोल्ड कर लेंगे। हर बार हमें इस लेयर पर तेल लगाना है, जिससे कि बाटी हमारी अच्छी सी लेयर वाली बने। और फिर से दोनों किनारों को उठाकर इसे रेक्टेंगल का शेप दे देंगे। और अब इस रेक्टेंगल की दोनों एजेस को हम इस तरीके से चिपकाकर त्रिकोणी का शेप देकर अब इसे हम अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। और अब इसे उठाकर हल्के हाथों से हम अच्छी तरीके से जोड़कर इसे बाटी का शेप दे देंगे। तो फ्रेंड्स, इसे हल्के हाथों से ही जोड़ना है, नहीं तो हमारी बाटी में लेयर्स अच्छे से बनकर नहीं आएगी। तो ये देखिए, हमारी यहाँ पर एक बाटी बनकर तैयार है। तो चलिए फ्रेंड्स, ऐसे ही हम दूसरी लेयर्ड बाटी को भी बना लेते हैं। लेयर बाटी बनाते समय आपको ये याद रखना है कि इसकी हर लेयर पर हर बार मोड़ते समय तेल लगाना है, जिससे कि लेयर खुलकर आएगी। और साथ ही जब बाटी को हम जॉइंट करेंगे तो इसे हल्के हाथों से जोड़ना है ताकि ये लेयर बनी रहे। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैंने और भी लेयर्ड बाटी को बनाकर तैयार कर लिया है। तो फ्रेंड्स, अक्सर ही लोग बाटी और Bafla bati में कंफ्यूज होते हैं। तो मैं आपको बता दूं, जब हम बाटी को बनाकर उसे डायरेक्ट सेकते हैं या बेक करते हैं तो उसे बाटी कहते हैं, लेकिन जब बाटी को बनाकर हम पहले उसे उबालते हैं और फिर सेकते या बेक करते हैं तो उसे Bafla bati कहते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम Layered Bafla bati बना रहे हैं। इसके लिए कढ़ाई में मैंने दो ग्लास पानी को गर्म होने रख दिया है। साथ ही में ही इसमें डाला है एक स्टैंड को, और अब कढ़ाई को कवर करके पानी को हम गर्म होने देंगे। इधर एक प्लेट को हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और पानी में जैसे ही उबाल आने लगता है तो प्लेट को हम रखकर जितनी भी आपकी प्लेट में बाटी आ सकती है उसे रख देते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ बाटियों को मैं कढ़ाई में स्टीम कर रही हूँ। आप चाहे तो स्टीमर में या इडली स्टैंड में भी इसे स्टीम कर सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स, बाटी को रखते समय इसमें थोड़ा सा गैप रखें क्योंकि बाटी हमारी अभी स्टीम होने के बाद थोड़ी सी फूल जाती है। तो बाटियों को एकदम चिपका चिपका के नहीं रखना है और बाटियों को यहाँ 15 से 20 मिनट मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरीके से स्टीम कर लेना है। इधर हमारी दाल भी रेडी हो चुकी है
और आप देख सकते हैं कि दाल हमारी पूरी तरीके से मैश नहीं हुई है।
तो आप क्या करें, दाल अभी हमारी गर्म है तो इस तरीके से आप चम्मच को चलाते हुए दाल को मिक्स कर सकते हैं या आप चाहें तो इसे घोट भी सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ हमारी दाल घुट कर तैयार है। चलिए अब इस दाल को हम तड़का भी लगा लेते हैं। इसके लिए दो बड़े चम्मच तेल को गर्म कर लेंगे। आप चाहें तो तेल की जगह घी का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। गर्म तेल में हम डालेंगे आधा चम्मच राई, साथ ही आधा चम्मच जीरा, दो कटी हुई हरी मिर्चों को साथ में ही डालेंगे कुछ कड़ी पत्तों को। अब डालेंगे एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को यहाँ हम ट्रांसलूसेंट होने तक भून लेंगे। तो जब प्याज हमारा ट्रांसलूसेंट हो जाता है तब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी हम एक मिनट तक भून लेंगे। तो यहाँ सभी चीज़ों को भुनने के बाद अब इसमें हम डालेंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा टमाटर और टमाटर को गलाने के लिए इसमें हम डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक, साथ ही डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक बड़ा ही चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी को दाल फ्राई करते समय ज़रूर डालें, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो दो से तीन मिनट बाद ही आप देखेंगे कि टमाटर हमारे पूरी तरीके से पक चुके हैं और इनसे तेल भी रिलीज होने लगा है। तो इधर हमने एक बड़ा चम्मच इमली को पानी में भिगा रखा था। तो अब इस इमली के पानी को हम डालेंगे इस तड़के में, साथ में ही हम डालेंगे आधा चम्मच गुड़ को। डरिए नहीं, गुड़ से हमारी दाल मीठी नहीं होगी, बल्कि तीखा खट्टा सारे ही टेस्ट बहुत ही अच्छी तरीके से बैलेंस्ड हो जाएंगे। और बस एक मिनट बाद ही आप देखेंगे कि हमारे मसाले से बहुत ही अच्छी तरीके से तेल रिलीज होने लगा है। तब इसमें हम डालेंगे दाल को।
और यहाँ पर दाल आपको कितनी गाढ़ी या पतली चाहिए आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग रख सकते हैं।
पर तुअर दाल जैसे जैसे ठंडी होने लगती है वो काफ़ी गाढ़ी हो जाती है, तो इसलिए इसमें हम एक कप पानी डालेंगे।
लेकिन पानी अब इसमें हम गर्म ही डालेंगे क्योंकि तड़का और दाल हमारी पूरी तरीके से पके हुए हैं। तो यहाँ हमने एक कप गर्म पानी को डाल दिया है और अब इस दाल में जैसे ही थोड़ा सा उबाल आता है तो यहाँ हमारी दाल रेडी है। लास्ट में इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला, साथ में ही इसमें हम डालेंगे खूब सारा कटा हुआ हरा धनिया। तो निमाड़ की बहुत ही फेमस तीखी, हल्की सी मीठी और चटपटी दाल बनकर तैयार है। फ्रेंड्स, एक बार ये दाल आप किसी को भी खिला देंगे ना तो वो आपसे इसकी रेसिपी पूछे बगैर रह नहीं पाएगा। तो चलिए बाटी को भी हम देख लेते हैं। इसे स्टीम होते हुए पंद्रह मिनट हो चुके हैं। इसे टच करने पर भी ये चिपक नहीं रही है और जब आप इसके अंदर फोक या टूथपिक को इंसर्ट करते हैं तो वो पूरी तरीके से क्लियर आता है। तो बाटी हमारी अच्छी तरीके से स्टीम हो चुकी है। अब प्लेट को हम पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे, तभी बाटियों को निकालेंगे, क्योंकि गर्म प्लेट में से निकालने पर बाटी की लेयर्स टूट भी सकती हैं। तो अब इन ठंडी बाटियों को हम काट लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारी बाटी में बहुत ही अच्छी तरीके से लेयर नज़र आ रही है। हम क्या करेंगे कि एक बाटी के चार हिस्से कर लेंगे। तो ये तो हुई लेयर वाली बाटी। चलिए उस बाटी को भी हम कट कर लेते हैं जिसे हमने पहले तरीके से बनाया था। तो आप देख सकते हैं कि इसमें ज़्यादा लेयर नज़र नहीं आ रही है, फिर भी ये जल्दबाजी में बहुत ही अच्छी बाटी बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए हम सारी ही बाटी को चार पीसेस में कट कर लेते हैं।
तो अब इन कट हुई बाटियों को हमें करना है फ्राई। तो उसके लिए तेल को हम पहले तेज गर्म कर लेंगे और तेज गर्म तेल में एक बार हम जितनी भी आपकी कढ़ाई में बाटी आ सकती है उसे डाल देंगे। और एक मिनट बाद जब बाटी की ऊपरी लेयर अच्छी तरीके से सेट हो जाती है तब गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम कर देंगे और बाटी को अब हम अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक अलट पलट के फ्राई कर लेंगे। तो आप देखेंगे जैसे जैसे हम बाटी को फ्राई करेंगे इसकी एक एक लेयर तेल में अच्छी तरीके से खुलने लगेगी। पर बाटी को फ्राई करते समय बस आपको यही याद रखना है कि स्टार्टिंग के एक मिनट गैस की फ्लेम को आप हाई रखेंगे और बाद में लो टू मीडियम फ्लेम पर ही पूरी बाटी को फ्राई करेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी क्रिस्पी करारी बाटी हमारी फ्राई होकर तैयार है। तो जब भी कुछ स्पेशल खाना हो या अचानक से मेहमान आ जाए तो घर पर रखे सामान से ही हम बहुत ही स्पेशल इस थाली को बनाकर तैयार कर सकते हैं। दाल में हम डालेंगे गर्मा गर्म घी को और यहाँ आप देखकर समझ ही सकते हैं कि बाटी हमारी बाहर से बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी और अंदर से सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। तो आने वाले समर सीजन में जबकि फ्रेश वेजिटेबल मार्केट में नहीं मिलती तो आप इस तरीके से दाल बाटी को भी बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। I hope कि इस वीडियो को देखने के बाद अब आपको बाटी बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में नई रेसिपी के साथ।